हुआ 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 है आप सब आप सब अच्छे हुँगे आप सब का स्वागत है मैं विकास बच्छो क्लास 10 का मैच कर रहे हैं हम और चैप्टर है आपका कॉर्डिनेट जियोमेट्री तो बच्छो कॉर्डिनेट जियोमेट्री के कुछ क्वेशन सम करेंगे आज ताकि अच्छे से आपको समझ में आ जाए मिड़ पॉइंट फॉम्ला और सेक्षन फॉर्मूला इसलिए जितने हो सके मैक्सिमम वराइटी व्क्वेशन सम कवर करने की कोशिश करेंगे आज के सेशन में तो चलिए चलते हैं स्मार्ट पोर्ड तो ठ स्रीदा क्वेशन पर चलते हैं आपको होमवक के लिए इक वेशन दिया गया था उमीद करता हूं सॉल्व कर लिया होगा लेकिन फिर भी अगर किसी ने नहीं किया हो तो हम यहां पर फटाफट कर लेंगे इसको सॉल्व करने से पहले मैं जानना चाहूंगा कि आपका आंसर क्या आया है जो भी आपका आंसर आया हो जल्दी से अपना अंसर शेयर कर लिजी और अगर कोई बच्चा रह भी गया हो जिसने नहीं किया था एक पाट ट्राइज जरू होगा तो बहतर तरीके से आपको समझ में आने वाला है इसलिए मैं बोलता हूं चल्दी सिसको सॉल्व को चलिए बच्चों अब यहां पर हम साथ में इसको सॉल्व करेंगे ठीक है तो फिर से एक बार मैं question आपको समझानी कोशिश करता हूं find the ratio in which the line segment joining a and b ठीक है तो आपक इसके पॉइंट से एक वन माइनस फाइब और माइनस पॉर फाइब यह लाइन सेगिमेंट है यह क्या है कि भई डिवाइड़ वाइड़ एक्स एक्स जहां पर देखे चीजों में बहुत डिफ्रेंस आ जाता है जब आपको कुछ ऐसा बोले जाए तो एक चीज में आपको बताना चाहूंगा कि अगर एकश एक्स से डिवाइड किया गया है तो इसके कुछ कोडिनेट्स होंगे मतलब यहां पे कहीं पे खुट्ट बनेगा X-axis तो X-axis पे मतलब कहीं पे भी टिवाइड हूआ हो तो इसके जो कोडिणेट होंगे ना भी के वह X और 0 हो तो मतलब यहां पे Y 0 होगा कि को इस जी रो एक स finns हमेशा जीरो होता है कैसे आपर वाय और यह पास यहां से हसलाइन यहां पह करने के लिए अब आपको रेशो बतानी है तो रेशो जो अनुपात है उसको आप एक्स लेट कर लेट इसको के रेशो वन लेट करने लेट दर रेशो अब देखे बचो हमारा पॉइंट पी हमें चलिए हमें पॉइंट पॉइंट पी चाहिए तो पॉइंट पी के जो कोडिनेट होंगे वो क्या हो सकते हैं आपको पता है अगर हमें कोई रेशो है ठीक के रेशो बन में पॉइंट पी इसको डिवाइड करता है तो यह हो जाएगा यहां पे अगर आप वैल्यू रखेंगे तो क्या आएगी समझना बात को पी-क कोडिनेट यह है वैल्यू रखेंगे तो क्या आजाएगे यहां पे यह यह की वैल्यू रखे मूझ क्या है के और रहा है तो यहां से देखिए यह एक सुन वाले है यह एक सूवाले है तो एक सूब है-4 पाई उसके बाद है प्लस एन कितना है वन वन एंटू एक्स वन कितना है वन अपॉन की प्लस वन ठीक है बच्छो यह आ जाएगा उसके बाद कि यह दैंगे वाई टू कितना है ये प्लस एन की जगएं वन लिक्टेंगे वन लिक्तेंगे यहां पर थो पी के कोडिनेट हमारे पास चाई कई इसको फर्दर सॉल्व कर देंगे तो माइनस-4 के आ जाएगा यहां पर माइनस 4K plus 1 by K plus 1 और यह आ जाएगा 5K minus 5 by K plus 1 यह दीक चीज समझना कि लेकिन की कोडिनेटि एक्स और जी रो होंगे तो फ़ाई इसको छोड़ दो हमें क्या चाहिए हमें सबसे पहले रेशियो चाहिए अनुबाद चाहिए तो इसको छोड़ दो क्योंकि यह तो एक्स के बराबर एका 2Weiriaately हो जाएंगे लेकिन यहांपर वाइ को हम जी ऊ से कंप्टेम कर सकते हैं तो जो यह वाला है यह एकस के बरॉबर होगा इसको हम सिरो के बराबर कुछ कर सकते हैं कर सकता마 कि कर सकते हैं UX यह को चलिए इसको आगे solve करते हैं के प्लस वन लेफ्ट हैंड चला गया तो जीरो इंटु क्या जाएगा जीरो हो जाएगा जीरो से किसी को multiply करेंगे तो जीरो आता है ना अब यह जीरो आ गया तो हम क्या करेंगे 5k-1 5 को लेफ्ट हैंड साइड ले जाएंगे तो 5k तो कितना आ गया फाइब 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 लेट इस वन की वैल्यू वन आ गया तो आपको पता लग गया देर्फोर दरेश्यू अब हमें पता चल गया की वेशो क्या है अब यह हमें कॉडिनेट कॉडिनेट कैसे स्केंन टालेंगे पेच है तो यहां पर एक समझना बचो की अगर वेशो वन देशो फन है इसका मतलब यह हुआ कि ऑप पॉइंट भी है यह सैंटर में होगा है ना तब equiv toast इसका मतलब यहां से आप निकाल सकते हैं वह वांशonta यहां पे आपको की जगे यहां सबसे पहले वैसे ही मैं आपको बता देता हूँ आपका x-axis क्या है, x किसके बराबर है, x होगा, x होगा यह, यह इसके बराबर होगा, minus 4k plus 1 upon k plus 1, तो x is equal to minus 4k plus 1 upon k plus 1, इसके बराबर होगा, तो अब बच्चू, यहाँ पर मुझे पता है, because k is equal to 1, तो x कितना आ जाएगा, minus 4 into 1 plus 1 by 1 plus 1, कितना आ गया यह, minus 4 plus 1 upon 2, और यह आ गया, minus 3 by 2, तो point p के आ गया, point p के coordinates minus 3 by 2, और यह 0, no down कर लिजी इसको, और हम mid point से भी इसको निकाल के देखेंगे, same answer आए, अब देखिए, अगर आप ऐसे नहीं भी करना चाहते, कोई दिक्कर नहीं है, आपको पदा चल गया, mid point, ना, क्या है, p mid point है, तो इसकी वजह से, हम क्या बोल सकते हैं, mid point formula लगाएंगे, हम यहाँ, यह हो जाएगा, यह निकालना है, ना, x2 plus x1 by 2, and y2 plus y1 by 2, यह तो ओगेसली 0 आना है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, अपर से देखें, जो x1, x2 यह है, x1, y1 यह है, x2, y2 यह है, इनका इस्तेमाल हम यहाँ पर कर रहे हैं, तो x2 plus x1, कितना आ जाएगा, minus 4 plus 1 by 2, और यह कितना आ जाएगा, यह आ जाएगा, 5 minus 5 by 2, यह कितना आ जाएगा, minus 3 by 2, और यह आ जाएगा 0, वही कोडिनेट्स आए हैं, अब इस क्वेशन को नोट दाउन कर लीजिए, अच्छे से चेक कर लीजिए, कहीं कोई अगर आपको डाउट लग भी रहा है, तो पूँच सकते हैं, आप अधरवाइज इसको फटफट फट नोट लीजिए, ठीक बच्छो, यह समने कर लिया, नोट डाउन, इसी को डाउट नहीं है, तो आगे हम प्रोसीड करते हैं, और अगला सवाल कर, पॉस्चिन नमबर 6, नोट दाउन कर लीजिए, इसको, यहाँ पर आपको क्या बोला गया है, इस 1, 2, 4, y, x, 6, and 3, 5, all vertices of a parallelogram taken in order, find x and y, बहुत अच्छा सिंपल सा question है, आप यहाँ पर इसको देखेंगे तो खुद बखुद पता लग जाएगा, यह एक parallelogram है, इसका नाम मैं रख देता हूँ, ABCD, एक है, अब जो तो इसकी वर्टेस्स हैं, वो क्या-क्या है, 1, 2, 4, y, और C है, x6, x6, and d है, हमारे पास, 3, 5, clear है, तो इसको देखे, आप solve करके, खुद देखें, मैं आपको hint देता हूँ, हिंट मैं जरूरू देता हूँ आपको, तो देखे, अगर इसके, हम बनाते हैं, डाइगनल्स, ठीक है, जो इसके डाइगनल्स होंगे, पैरलेलोग्राम के, उनकी एक प्रॉपर्टी होती है, बच्चों के, पैरलेलोग्राम के डाइगनल्स की एक प्रॉपर्टी होती है, क्या होती है, कि जो डाइगनल्स होते है, पैरलेलोग्राम के वो बाइसेक्ट करते हैं कि पाइसेक्ट इच अधर कि इच अधर बाइसेक्ट मतलब एक दूसरे को आधे-आधे में डिवाइड करते हैं इसका मतलब समझना कि जो यह ओ है यह मिड़ पॉइंट होगा दो कि मिड़ पॉइंट होगा किस का मिड़ पॉइंट होगा यह का एंड वीडी का जो यह इसके विकर्ण हैं बच्चो परलेलोग्राम के इसको हम क्या बोल सकते हैं कि यह बाइसेक्ट करते हैं एक दूसरी को मतलब जो पॉइंट ओ है जहां पे मिल रहे हैं यह इसके तो बच्चों सॉल्व किया होगा आपने उमीध मुझे कर लिया होगा काफी सारे बच्चों सॉल्व तो देखे अब इसको कैसे सॉल्व करना है वो मैं बता देता हूं आपको साथ में सॉल्व करते हैं इसको आप प्रॉचेक भी कर सकते हैं सबसे पहले देखिए प्रॉपर आपको लेंगवेज लिखने की बहुत जरुवत है इन सब्सक्राइब के क्वेश्चन्स में तो सबसे पहले आपको क्या बो लेंगे लेट इसी ओडर में लिख लेंगे इनको 1,2,4,y,x,6, and 35 यह सारे वर्टेशे लिख दिए यह बोल सकते हैं आप गोजने देखिए बोल कोर्दिनेट यह कोडिनेट से इनको हो अ फैर वी टी वर्टिस इस तो यह वर्टेस्ट होंगे पैरलेलो ग्राम एबी सी पीचे यह मैंने माल दिया है शाय दूसरा जो हमें इस प्रॉपर्टी पता है पारललो ग्राम की वह भी देगे कि वही जो पैरलो लोग्राम वह यह के डैगनल्स बाइसेक्ट करते हैं एक दूसरे चांट तो इसके विकर्ण है यह करेंगे एक दूसरे को हम दुभाजित करेंगे और पैरल्लोग्राम क्या हुआ समानतर चतुरुकुष तो यहां पर यह चीज भी लिखनी ज़रूगी है तो एक प्रॉपर्टी आप लिख लेंगे विकॉज दाइगनल्स ऑफर पैरल्लोग्राम के जो डाइगनल्स है वह एक दूसरे को बाइसेक्ट करेंगे तो इसकी मदद से आप यह बोल सकते हैं तो इस दमेड़ पॉइंट अगर यह मिड़ पॉइंट है तो हम क्या करेंगे कि भाई एसी का और बीडी का मिड़ पॉइंट निकालने की कोशिश करेंगे तो सबसे पहले हम निकालने कालेंगे मिड़ पॉइंट हो इस अ मिड़ पॉइंट अगर ओ एसी का मिड़ पॉइंट है ठीक है अब सिर्फ इसको देखना बच्छो एसी को इसका मिड़ पॉइंट ओ है तो ओके कोडिनेट कैसे आएंगे मिड़ पॉइंट फोमला आपको पता है फटा फट वह अप्लाई कर देंगे क्या होगा कि यह हो जाएगा बच्छो एक्स टू प्लस एक्स वन वाइटू वाइटू प्लस वाइवन वाइटू बस इसी का यूज करेंगे हम और यहां पर एक्स टू कितना है एक्स टू है हमारे पास एक्स प्लस वन अपॉन टू और यह कितना आगया है इसको हम लिख देंगे एक्स प्लस वन वाइटू और यह हो जाएगा कोडिनेट्स ओफ ओव विकॉज एसी की हैल्प से हमने निकाला था लेकिन बीडी का भी मिड़ पॉइंट है तो बीडी की मदद से भी हम कोडिनेट्स ओफ और निकाल लेते हैं ठीक है यहां तक नोटाउन कर आप एले कर लिया नोट डाउन तो आगे करते हैं आप इसको ओ ओ इस मिड़ पॉइंट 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 ऑफ इससे पहले हमने इसी के निकाला था अब बीडी का भी यह मिड़ पॉइंट है देन कोडिनेट्स ओ ओके कोडिनेट्स अब क्या होंगे अब हम इसके अकॉर्डिंग निकालेंगे फॉर्मूला तो सेम है एक्सटू प्लस एक्सवन और वाइटू प्लस वाइवन तो यहां पर एक्सटू कितना है थ्री है अब फ्री प्लस और वाइट और वाइटू है फाइट फाइट प्लस वाइवाइट यह आ जाएंगे इसके कोडिनेट्स तो बस इसको आके हम सॉल्फ करेंगे क्या जाएंगे हमारे यह जाएंगे फच्ट फ्री प्लस फोर सेवन सेवन वाइट ओर यह आ जाएगा फाइफ लस वाइब आप अ चीक है तो अब हमें कोडिनेट्स मिल गए ठीक है ओके तो कोडिनेट्स मिल गए ओके लेकिन दोनों एक बल तो होंगे थाना जैंस बोथ दो कोडिनेट्स क्योंकि दोनों कोर्डिनेट्स सेम एक जैसे हैं बराबर हैं देरफोर हम इनको एक्वेट कर देंगे इसको एक्वेट करेंगे वाई एक्स प्लस वन जो कोडिनेट आया था इसको हम इससे करतेंगे सेमन बाइट्स से अना एंड जो हमारे पास पोर आया था वह जाएगा फाइब प्लस वाई बाइब तो अब देखें तो से यहां पर सब्सक्राइब और यहां पर इसको क्रोस मल्चिक्लिकेशन करेंगे तो यह एट इस इकल तो फाइफ प्लस वाई आ जाएगा एट माइनस फाइफ इकल टू वाई तो थी इकल टू वाई मतलब वाई कितना आगया आपका तीन एक्स और वाई की वैल्यू हमारे पास आ गई इस तरह से नोट डाउन कर लिजी स्को ठीक बच्छो यह सबने कर लिया है नोटाउं अगर डाउट है कुछ तो पूछ सकते हैं भी वी अधर वाई अग्ला सवाल हम करेंगे इसको यहां पर आपको बोला गया फाइंड अ कोडिनेट्स ऑफ पॉइंट एपी इस डायमेटर ओप सर्कल वू सेंटर इस तू माइनस थ्री एंड पी इस वन पूर तो यहां पर बोला जा रहा है बचो दिन्दू एक निर्देशान ग्याद कीजिए जहां एबी एक व्रत का व्यास है तथा जिसका केंद्र दो माइनस तीन है तथा वी के निर्देशान के एक चार है कि तो मैं अगर डाइगराम बनाऊंगा ज्यादा अच्छे से समझ में आएक आइगा आपको ये सरकल हो गया इसका एक डायमीटर है जया बनाने के लिए पहले हम उसका ले लेंगे तो संटर से होके गुजरता है सेंटर को हम ओ ले लेते हैं यह गया तो आपको क्या बोला गया है जो यह है इसके कोडिनेट्स आपको find out करने हैं ठीक है इसके कोडिनेट्स हमें नहीं पता तो आपको किसके कोडिनेट्स पता है फिर देखे यह एक्स वन वाइवन हो गए हमें एक्स तुवाइट्स पता है बीके कोडिनेट्स पता है क्या है वन फोर है यहीं जी वन फोर बीके कोडिन कोडिनेट्स और ओके कोडिनेट्स भी पताएं हमें कितने होगे यह बचो तो मैनस त्री अब इसकी मदद से हम इसको सॉल्व करेंगे और एक कोडिनेट्स निकालें अब यहां पर अगर आप सेंटर फॉम्ला यूज करेंगे तो क्या पहली बात तो यह क्या इस क्वेश्चन में हम मिड़ पॉइंट फॉम्ला यूज कर सकते हैं या नहीं तो यह सोचना है आपको यह सोचने के लिए हमें यह देखना पड़ेगा कि यह जो डायमीटर है इसका इसको दू भागों बाटके देखते हैं वघी एसे जो इसका है मतलब रीडियस है इस topics करताह है लेकिन अगर आपने ऐसा कुछ करने की कोशिश की कि भाई 2 प्लस 1 बाई 2 इस x की value आ जाएगी तो वो गलत हो जाएगा क्यों? क्योंकि midpoint formula में जो value आती है वो आती है उन coordinates की जो midpoint पे होते हैं बीच में होते हैं इसलिए हम इसको इस तरीके से solve करेंगे जल्दी से इसको आगे आप solve करके बताईए क्या answer आता है आपका और इसके A के coordinates बता दीजे तो बच्चों इसको फटा-फट solve कर लेते हैं हम सबसे पहले आप से जो पूछा गया है coordinates of B उनको माल लेते हैं letter coordinates coordinates of A क्या हो जाएगा X1, Y1 माल लेते हैं उसके बाद इसके बाद बच्चों हमें पता है जो midpoint है midpoint of A B is 2 minus 3 यह midpoint है A B का which is center of circle यहां पे लिके दिया मैंने पूठा टेड़ा चला गये यहां पे important चीज यह है समझने की की जो midpoint है क्या है 2 minus 3 और यहां पे हम midpoint formula लगा के इसका midpoint निकालनी कोशिश करते हैं A और B का तो क्या हो जाएगा ऑप को पता है एक्सटू कितना है और एक्सवन यहां पर ओर एक्सवन है अपॉन तो तो देखिए अब इनको हम कंपेर कर सकते हैं बच्चों के साथ है इसको लेफ्टेंड साइड लिया और इसको लेफ्ट रेंगे वन पो तो यह पूर माइनस वन इस इक्वल टू एक्स हो गया तो एकितना आ जाएगा यह यह आजाएगा अगर इसको कंपेर करेंगे किसको जो हमारे पास यहीं पर कर लेते हैं हमें काम करते हैं इसको एक सी यहां पर लिख देता हूं में प्रेंड जो हमारे पास माइनस थी यह वो किसके बराबर होगा और प्रों को लेफ्ट हैं लाई है तो मैनस एक्स इपल तो प्लाइवन और और पोर को लेफ्ट हैं साइट लाई है तो माइनस 6 माइनस 4 is equal to y1 तो y1 कितना आ गया माइनस 10 तो भई x1 और y1 हमारे पास आ गए हैं तो हमें coordinates चाहिए थे यह ना तो आप लिख सकते हैं therefore coordinates नेट्स क्या हो जाएंगे यह हो जाएंगे बच्छो थ्री नो डाउन कर लिजिए यह आपका question यहां पर कम्पीट रहे हैं तो बच्छो यहां पर हमने कुछ questions की है ठीक है अलग अलग questions की है अलग अलग टाइप के जैसे एक question में किसी line segment को x-axis divide कर रहा था उस case में ratio निकालना था हमको और coordinates भी निकालने थे फिर एक parallelogram का question लिया हमने parallelogram के case में भई उसके coordinates कैसे हम पता लगाएं और उसके बाद circle के case में हम coordinates कैसे पता लगाएं यह सब हमने practice किये हैं questions बच्चों आपको घर पे जाके इनको revise करना है अच्छे से और इसकी question आप practice कर सकते हैं इसी के साथ आज का session यहां पर हम end करते हैं thank you and have a nice day